नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो आपको होली की शुभकामनाएँ। और एक नया टॉपिक ये है जो हमारे एग्जाम की प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ गाइडलाइन को इश्यू किया है, रिलीज किया है। सेलिब्रिटी हो, इन्फ्लुएंसर हो, सोशल मीडिया, इंस्टाग्राम, फेसबुक, और चाहे वो वर्चुअल इन्फ्लुएंसर हो, सोशल मीडिया पे हो, फेसबुक पे हो, या फिर अदर प्रकार की जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, ट्विटर हो, उन पे कुछ लोग क्या करते हैं, किसी प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट करते हैं और उनके संदर्भ में उनकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रहती। हो सकता है वो इंडिविजुअल को मिसलीड कर रहे हों, हो सकता है वो कम्युनिटी को मिसलीड कर रहे हों, हो सकता है वो कुछ स्पेसिफिक जो पर्सन है जिनको टारगेट करके मिसलीड कर रहे हों। आप बहुत सारे ऐसे ऐड देखते हैं जिनको मतलब कि वो बोलते हैं कि आप एक दिन में आपका कलर फेयर हो जाएगा, सात दिन में आपका कलर फेयर हो जाएगा। और कुल मिला के कहा जाए कि कुछ एडवर्टाइजमेंट ऐसे होते हैं सेलिब्रिटी के द्वारा जो लोगों को मिसलीड किया जाता है और उनके द्वारा उन प्रोडक्ट को खुद नहीं लगाया जाता। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, अमिताभ बच्चन हो, रणबीर कपूर हो, ठीक है, दीपिका पादुकोण हो, या फिर हमारे सम्माननीय विराट कोहली जी हो, इनके द्वारा कुछ ऐसे प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट किया जाता है जिनके द्वारा वो खुद उपयोग नहीं करते हैं। तो सरकार ने कहा है कि हम आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तय कर रहे हैं और सरकार ने कुछ ऐसे प्रोडक्ट को, कुछ ऐसी गाइडलाइन को लेके आए हैं ताकि जो इंडिविजुअल है वो मिसलीड ना हो सके, उनकी जो ऑडियंस है वो मिसलीड ना हो सके। और ये सारी गाइडलाइन कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के तहत है, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। और इन गाइडलाइन का नाम है guideline for prevention of misleading advertisement and endorsement for misleading advertisement 2022, जो कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के तहत आती है। ठीक है, इस बात को समझिए आप। और इसको सारा हैंडल कर रहा है ministry of consumer affair, food and public distribution. इनके द्वारा सेटअप कुछ गाइडलाइन रिलीज की हैं जिनने कहा है इंडोर्समेंट नो how. ठीक है, और ये इंश्योर करेंगी कि जो कोई इंडिविजुअल व्यक्ति है, कोई कम्युनिटी वाला व्यक्ति है, कुछ कोई कम्युनिटी है जिनको सेलिब्रिटी टारगेट करके, जैसे सोशल मीडिया हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर पे टारगेट करके कुछ प्रोडक्ट का वो करते हैं, स्पॉन्सर करते हैं, वो मिसलीड ना हो सके, उनको गलत इंफॉर्मेशन उसके बारे में ना मिले। ठीक है, तो पहले तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तय हो गई। और अगर आप इन गाइडलाइन का वायलेट करते हैं तो आपको आपको लीगल अंडर द लॉ के तहत आपको लीगल कंसिक्वेंस आपको देखने पड़ सकते हैं। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जरूरत क्या थी? जरूरत ये थी कि आप, और इसके साथ साथ पहले देख लेते हैं, इसके साथ साथ इन्होंने ये भी कहा है कि अगर आप किसी प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं तो आपको उसके साथ कनेक्शन बताना पड़ेगा। अगर आप फेयर एंड लवली का कोई एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं तो आपको बताना पड़ेगा कि हम इसका यूज करते हैं। अगर आप बिसलेरी का एडवर्टाइजमेंट करते हैं तो आपको बताना पड़ेगा कि हम बिसलेरी का पानी पीते हैं, ये नहीं कि हम फॉरेन से मंगा कर ग्लेशियर का पानी पीते हैं, वो चालीस हज़ार लीटर होता है। और एडवर्टाइजमेंट किसका कर रहे हैं? बिसलेरी का। और खुद पानी किसका पी रहे हैं? चालीस हज़ार पर लीटर का। समझ रहे हैं इस बात को? मतलब कुल मिला के कहा जाए तो आपको बताना पड़ेगा कि हम बिसलेरी का पानी पीते हैं। ठीक है, अगर आप बिसलेरी का ऐड कर रहे हैं, आप फेयर फेयर हैंडसम का ऐड कर रहे हैं, शाहरुख खान फेयर हैंडसम का ऐड करते थे तो उनको बताना पड़ेगा कि हम फेयर हैंडसम का यूज करते हैं। आप अगर आप सन्स मतलब कि कोई अगर आप शैम्पू का उपयोग एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं तो आपको बताना पड़ेगा कि हम इस शैम्पू का उपयोग करते हैं। कुछ ऐसे सेलिब्रिटी मतलब आप देखते हैं ऐड, ऐड तो कर देते हैं, आप लक्स का ऐड कर रहे हैं तो आपको बताना पड़ेगा कि हम लक्स का यूज़ करते हैं। और इसका मतलब ये हुआ कि आपको उस प्रोडक्ट गुड सर्विस के साथ अपना कनेक्शन एस्टेब्लिश करना पड़ेगा, तभी आप उसका एडवर्टाइजमेंट कर पाएंगे, ये उन्होंने कहा। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, काफ़ी अच्छी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी तय होंगी लोगों की। ठीक है, तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। दूसरी बात, गाइडलाइन की आवश्यकता क्यों पड़ी? हमारे देश में, वर्ल्ड में, विश्व में, इंडिया में सोशल मीडिया का यूजेस काफ़ी बढ़ रहा है और ऐसा देखने को आया है जो इन्फ्लुएंसर होते हैं फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, वो कुछ ऐड थर्टी परसेंट जो ऑलमोस्ट जो ऐड करते हैं, ऐसा एडवर्टाइजमेंट का स्टैंडर्ड काउंसिल ऑफ इंडिया ने कहा है, वो कुछ गाइडलाइन का क्या करते हैं, मिसलीड मतलब कि उसका वायलेशंस करते हैं। और दूसरी बात, इंडिया की जो सोशल मीडिया मार्केट है 2025 तक 2800 करोड़ हो जाएगी, जबकि 2022 तक 1275 करोड़ है, तो काफ़ी बड़ी मार्केट है, तो इसको रेगुलेट करना जरूरी है और जो कंज्यूमर है उसके जो भी इंटरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट करना जरूरी है। ठीक है, तो हमें इस गाइडलाइन की आवश्यकता इसलिए पड़ी। हाईलाइट क्या है, जो इंडोर्समेंट रहता है, इसको हम हिंदी में बोलते हैं प्रस्तावकन, जिसके नीचे बहुत छोटी छोटी शब्दों में बातें लिखी जाती हैं, कोई एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा है तो उसमें बहुत छोटे छोटे शब्दों में बातें लिखी जाती हैं और क्लिष्ट जो कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज होती है तो लोगों को समझ में नहीं आता है। इसमें कहा गया है कि आपको अगर एडवर्टाइजमेंट कर रहा है, आपको एंडोर्समेंट लिखना है तो वो सिंपल होना चाहिए और लैंग्वेज को क्लियर होना चाहिए ताकि जो कंज्यूमर है उसको आसानी से पढ़ सके। ठीक है, तो अगर आपको कहीं ऐसी कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज दिखे, वो छोटी दिखे, तो आप उसकी कंप्लेंट कर सकते हैं कि भाई साहब इन्होंने हमारा राइट टू चूज का उल्लंघन किया है और जो गाइडलाइन है उनका उल्लंघन किया है, तो उसको आप अच्छे तरीके से बता सकते हैं। ठीक है, टर्म को आप इंक्लूड करेंगे। अगर आप किसी प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं तो advertisement, sponsor, collaboration, paid promotion use करेंगे हैशटैग, हेडलाइन टैक्स में। अगर आपने इनका यूज नहीं किया तो आप इनके ऊपर आपको लॉ का वायलेशन करेंगे और आपको लीगल एक्शन आपके ऊपर हो सकता है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। दूसरा उन्होंने कहा है कि आप ऐसे प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते जो आप आपके साथ पर्सनली कनेक्टेड ना हो, तो कुल मिला के कहें तो आपको पर्सनली कनेक्टेड आपके साथ होना चाहिए। तो ये बात मैंने आपको पहले ही बता दी। ठीक है, और अगर आपने ऐसा नहीं किया, कनेक्शन आप एस्टेब्लिश नहीं कर पाए उस प्रोडक्ट के तहत, तो आपको अंडर द लॉ सीपीएस 2019 और रूल्स के तहत आपके तहत कार्रवाई हो सकती है। ठीक है, तो ये तो गाइडलाइन थी, तो आप इसको अच्छे से देखिएगा। सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म लगातार बढ़ रहा है तो इसको आप आसानी से देख सकते हैं। इथिकल इश्यू क्या क्या है, मान लो कोई अगर गलत आपके साथ करता है तो इथिकल इश्यू क्या क्या है। आपका जो राइट टू चूज है, आपको चूज करने का अधिकार है, तो वो वायलेट होता है। आपको कोई हार्मफुल प्रोडक्ट दे सकता है, सर्विस दे सकता है, तो आपके सेफगार्ड है, राइट टू सेफगार्ड, वो भी वायलेट हो सकता है। तो इसलिए सरकार को आवश्यकता पड़ी कि इन सब अधिकारों को हम सुरक्षित करने के लिए इन गाइडलाइन का लाना जरूरी है, ताकि लोगों के राइट टू चूज का जो अधिकार है, राइट टू इन्फॉर्म का जो अधिकार है, राइट टू सेफगार्ड का अधिकार है, वो वायलेट ना हो, उनको हार्मफुल प्रोडक्ट और सर्विस का ना मिले। ठीक है, और आपको मेंशन करना पड़ेगा कि आपके साथ एडवर्टाइजमेंट का, लोग कुछ लोग मेंशन नहीं करते हैं, तो मेंशन वाली सिचुएशन मैंने पहले ही आपको बता दी। फॉल्स अगर कोई प्रॉमिस करते हैं जो इन्फ्लुएंसर रहते हैं, तो लाइफ स्टाइल यूजेस के प्रोडक्ट के साथ आपको मैं कनेक्शन इस्टेब्लिश करना पड़ेगा, इससे कनेक्शन इस्टेब्लिश होगा। बहुत सारे ऐसे रहते हैं, तो ये चीज़ें सारी मैंने पहले ही बता दी हैं कि वो ऐसा नहीं कर सकते, मतलब कि उनको कनेक्शन इस्टेब्लिश करना पड़ेगा। और अनरियल, अनरियलिस्टिक स्टैंडर्ड जो होते थे, लाइफ स्टाइल गोल, ठीक है, ये सारी चीज़ें दूर होंगी, इसलिए इन्होंने ऐसा करने का प्रयास किया है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अब हम पढ़ लेते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019। इससे पहले कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 था। रेगुलेटर की बात होती थी पहले, इसमें कोई पहले कोई सेपरेट रेगुलेटर नहीं होता था 1986 के एक्ट में, लेकिन 2019 के एक्ट में centre consumer protection authority establish की गई, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। कंज्यूमर कोर्ट, कंज्यूमर कोर्ट में मतलब कि ये फिल कर सकते थे कंप्लेंट को, लेकिन वहीं फिल कर सकते थे जहां सेलर का क्या हो, ऑफिस हो। ठीक है, तो ये बहुत बड़ी दिक्कत होती थी। आप कई कई बार देखते हैं कि कोई प्रोडक्ट आप लेते हैं तो आप लिखा जाता है कि आप किसी को इस संबंध में शिकायत हमारे हेडक्वार्टर में आके आपको दे सकते हैं, लेकिन इसमें कहा गया कि ऐसा नहीं है, जहां कंज्यूमर रहेगा वहीं आप कंज्यूमर कोर्ट में अपना कंप्लेंट फिल कर सकते हैं, तो कंज्यूमर को आसानी इसमें हुई।
ठीक है, प्रोडक्ट लाइबिलिटी नो कोई प्रोविजन नहीं था, लेकिन अब प्रोविजन कर दिया गया है। कंपनसेशन है, प्रोडक्ट हो या सर्विस हो, तो ऐसा प्रोडक्ट लाइबिलिटी के बारे में इसमें प्रोविजन कर दिया गया है। पहले क्या होता था, बीस, बीस से एक करोड़, एक करोड़ तक था, लेकिन अब डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एक करोड़ तक जा सकते हैं, स्टेट पे एक से दस करोड़ तक, नेशनल लेवल पर दस करोड़ से अधिक तक आप ये सारी चीजें कर सकते हैं। ई कॉमर्स का पहले प्रोविजन नहीं था, इसमें सारे रूल्स ई कॉमर्स पर भी एक्सटेंड कर दिए गए। मेडिसिन से संबंधित कोई लीगल प्रोविजन नहीं था पहले, मतलब कि जो मध्यस्थता वाली सेल थी उसमें प्रोविजन नहीं था। दोनों को आपस में बातचीत के द्वारा किसी भी मतलब कि किसी भी सॉल्यूशन पर पहुंचना पहले प्रोविजन नहीं था, अब इसमें कर दिया गया है कि आप मेडिएशन के द्वारा कोई भी डिस्प्यूट को रिजॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, इस बात को इन्होंने कहा, तो काफी महत्वपूर्ण हमने डिस्कशन किया, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। I hope आपको पसंद आया होगा। Thank you, thank you very.